जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, काली माता के इस मंत्र से तीन दिन मैडिटेशन करने से आपकी शक्ति जागृत होने लगती है। जो आपका तीसरा नेत्र है वो जल्दी खुलने लगता है। जी हाँ भक्तों, आज मैं आपको माँ काली के दो एक ऐसे मंत्र बताने जा रही हूँ जो आप जिसका जाप करके माँ की मैडिटेशन ज़रूर करें, ठीक है। अगर आप इन मंत्र को सुबह मैडिटेशन में तीन बार बोलेंगे, मात्र तीन बार भी बोलेंगे तब भी आपका तीसरा नेत्र खुलेगा। और अगर आप तीन दिन कम से कम प्रतिदिन, मतलब तीन दिन लगातार आप माता की इस मंत्र के ज़रिए से मैडिटेशन करेंगे तो आपकी जो शक्ति है वो जागृत होने लगेगी। जैसे मान लो आप किसी भक्त के पास गए हो या किसी तांत्रिक के पास या फिर किसी चौकी दरबार जहाँ लगते हैं वहाँ गए हो आप, तो वहाँ पे आपको बताते हैं कि आपके साथ माता की शक्ति है, माँ की शक्ति को पहले सिद्ध करो, ठीक है। फिर वहाँ पे आपको बताया भी जाता है किस तरह से सिद्ध करनी है, कैसे सिद्ध होगी, सब कुछ बताया जाता है, आप वैसा भी करते हैं। लेकिन असलियत में अगर कोई भी शक्ति हमें सिद्ध करनी होती है तो उसके मंत्र से हमें मैडिटेशन करनी होती है सुबह के टाइम, ठीक है। पाँच बजे करीब अगर आप माता काली के इस मंत्र से मैडिटेशन करेंगे तो आपकी जो शक्ति है, माँ काली की शक्ति हो चाहे दुर्गा की शक्ति हो चाहे किसी भी देवी की शक्ति हो, इन मंत्र से अनेक देवियों की शक्ति जो आपके पास है वो जागृत होती है। जो आपका तीसरा नेत्र है वो जल्दी खुलता है। और आपको इतना तो पता ही होगा कि जब हमारा तीसरा नेत्र खुलता है तो हमें सब कुछ दिखने लगता है बैठे बैठे। माँ से हमारी बिल्कुल सैंध रूप में बात होती है। जब हम किसी सामने वाले व्यक्ति के बारे में माता से पूछा लेते हैं तो माता हमें बैठे बैठे सब कुछ उसके बारे में बताने लगती है, क्योंकि हमारा तीसरा नेत्र खुला हुआ है। तो इस मैडिटेशन से आप तीसरा नेत्र भी खोल सकते हैं और उसी के साथ साथ आपकी जो शक्ति है वो जागृत भी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए भक्तों, काली माता के इस मंत्र से तीन दिन मैडिटेशन करने से आपकी शक्ति जो है वो जागृत होती है और जो आपका तीसरा नेत्र है वो जल्दी खुलता है। तो मैं माता के आपको मंत्र बता रही हूँ, बीज मंत्र, ठीक है, जिनसे आपको माता की मैडिटेशन करनी है सुबह पाँच बजे उठकर।
सुबह पाँच बजे उठकर खुली जगह पे आपको मैडिटेशन करनी होगी। अब जैसे हम मंत्रों का जाप करते हैं तो हम अपने अंगूठे को और अपने अंगूठे की जो सात वाली उंगली होती है उसको गोल बना के हम ऐसे मंत्रों का जाप करते हैं, माता का आह्वान करते हैं। सेम इसी तरह से आपको मैडिटेशन करनी है। दोनों हाथों को आपको अंगूठे की उंगली और अंगूठे के बराबर में जो उंगली होती है उसको गोल बना के आपको दोनों हाथों की आपको मैडिटेशन करना शुरू कर देना। पाँच बजे आपको शुरू करना है मैडिटेशन करना और आपको साढ़े पाँच बजे ख़त्म कर देना है। मात्र आधे घंटे तक आपको मैडिटेशन करनी होगी। तो मंत्र पहले आप सुन लो जिससे आपको मैडिटेशन करनी है। मंत्र माँ काली के बीज मंत्र हैं। जैसे कि एक पहला मंत्र मैं आपको बता रही हूँ, काली काली महाकाली, इंद्र की बेटी ब्रह्मा की साली, पीती भर भर रक्त की प्याली, तेरा बचन न जाए खाली, दुहाई तुझे कामरू देश का मखिया नैना योगिनी ईश्वर महादेव की। ठीक है, पहला मंत्र ये है। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सुधा नमोस्तुते। दूसरा मंत्र ये है। तीसरा मंत्र है ओम क्रीम कालिकाय नमः। चौथा मंत्र है ओम क्रीम क्रीम कामाख्या क्रीम क्रीम नमः। ये चौथा मंत्र है। पांचवा मंत्र है ओम काली महाकाली काली के परमेश्वरी सर्व आनंद करे देवी नारायणी नमोस्तुते। तो भक्तों, ये मंत्र थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। अब इन मंत्र में से आप कोई भी मंत्र का मैडिटेशन कर सकते हैं। मात्र आप लोगों को तीन दिन तक लगातार उस मंत्र का मैडिटेशन करना है जिसका आप करते आए हैं। अब इनमें से जो भी मंत्र आपको सही लग रहा है, जो भी मंत्र आपको आसान लग रहा है, उसी मंत्र से आप मैडिटेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो सुबह पाँच बजे से लेके साढ़े पाँच बजे तक आपको मैडिटेशन करना है और तीन दिन की ये मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, तीन दिन में ही आपकी शक्ति जागृत होगी। आपका जो तीसरा नेत्र है वो तीन दिन में ही खुलेगा और खुलते के साथ ही आपको सब कुछ दिखने लगेगा। जो आपके पास व्यक्ति आएगा उसके बारे में आपको पता चलेगा ये किस टाइप का व्यक्ति है, मतलब सब कुछ आप लोगों को आसानी से पता लगने लगेगा जब आपका तीसरा नेत्र खुल जाएगा। माँ काली आपसे स्वयं अपने रूप में आकर बात करे करेगी, जो आप माता से पूछे करेंगे सामने आकर आपको माता बताए करेंगी। तो चलिए दोस्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना जल्द से जल्द पूरी करें। जय माँ काली।